अगर ऐसी स्थिति आती है सी एन आर सी लागू होने की तो हम पूरी तरीके से तैयार हैं। फोर्स हमारी बैटल रेडी पोजीशन में है। इस बार कुछ गड़बड़ियों की जैसी ही शिकायत मिली, शासन ने कड़ी कार्रवाई करते हुए पूरे परीक्षा को निरस्त किया है और ये निर्देश दिए हैं कि इन परीक्षाओं को पुनः छः महीने के अंदर कराई जाए।
यूपी पुलिस के dgp prashant kumar जी हमारे साथ हैं। तमाम विषय इनसे हैं जिन पर हम बात करने जा रहे हैं। सबसे पहले सवाल करते हैं सर आपसे कि सीए को लेकर जो देशव्यापी चर्चा हो रही है, जो कानून आने की बात हो रही है, उसको लेकर उत्तर प्रदेश पुलिस कितनी तैयार है और किस तरह से तैयारियां आप लोगों ने कर रखी हैं अगर इसे लाया जाता है?
जैसा कि सबको विदित है कि लोकसभा चुनाव बहुत सन्निकट है और इसकी तैयारी ज़ोर शोर से चल रही है। इसके लिए हमारे ट्रेनिंग, मैन पावर की ट्रेनिंग और हमारे जितने भी संसाधन हैं, चाहे वो गाड़ियाँ हों, इक्विपमेंट्स हो, फायर पावर हो, राइट गियर्स हो, इनको हम सही हालत में रख रहे हैं। इनकी प्रैक्टिस भी हो रही है। अगर ऐसी स्थिति आती है सी एन आर सी लागू होने की तो हम पूरी तरीके से तैयार हैं। फोर्स हमारी बैटल रेडी पोजीशन में है। हम शांति व्यवस्था हर हालत में यहाँ बनाए रखेंगे। यहाँ जो निवेश का वातावरण है, ईज़ ऑफ डूइंग business है, इसको हम किसी भी स्थिति में छिन्न भिन्न नहीं होने देंगे। शासन के बहुत सारी ऐसी योजनाएं चल रही हैं और लगातार सभी स्टेक होल्डर्स के साथ हमारी वार्ता चल रही है और मुझे पूरा विश्वास है कि हमारी टीम जो फील्ड में काम कर रही थी वो सभी लोगों से मिलके ऐसा एटमॉस्फेयर और ऐसा माहौल देगी जिससे कि कहीं भी गड़बड़ी नहीं होगी।
सर, यूपी पुलिस तकनीकी क्षमता अपनी बढ़ाता जा रहा है, तकनीकी क्षमताओं पर काफ़ी ज़्यादा इन्हेंस किया जा रहा है। भ्रम की स्थितियां भी बनती हैं कई बार, पिछले जो एक्सपीरियंसेस हैं उनसे किस तरह से सीख ली गई है और जो भ्रम की स्थितियां ना बने और उनसे किस तरह से आप लोग तैयार रहेंगे लड़ने के लिए, उन पर किस तरह का काम किया जा रहा है?
एक तो हमारे पास जो सोशल मीडिया हमारी टीम है वो बहुत ही एक्टिव है और हमारा रिस्पांस टाइम लगभग आठ मिनट का है। सोशल मीडिया पे अगर कोई भी पोस्ट आता है तो हम आठ मिनट के अंदर ज़रूर रिस्पॉन्ड करते हैं। तो उसके द्वारा भी हम काउंटर र्यूमर मॉन्गरिंग जो है करते हैं और जो fact check facts check handle है, यो पूरे देश में उत्तर प्रदेश पुलिस ही एक ऐसी पुलिस है जिसके पास अपना फैक्ट चेक हैंडल है। और हमारे सोशल मीडिया पे लगभग एक करोड़ फॉलोअर्स हैं। तो अगर कोई आदमी अफवाह फैलाता है तो हम तात्कालिक रूप से इतने लोगों के साथ तुरंत जुड़ते हैं। और इसके साथ साथ हमारे जो ज़िलों की मशीनरी है, रेंज की मशीनरी है, वो भी लगातार इन चीज़ों को मॉनिटर करती है।
और आपने खुद देखा होगा कि पिछले सात वर्षों में कभी कोई ऐसी सांप्रदायिक या ऐसी घटना नहीं हुई जिसको उत्तर प्रदेश पुलिस ने सक्सेसफुली हैंडल ना किया हो।
सर, लोकसभा चुनाव आ गए हैं, आचार संहिता कभी भी लागू हो सकती है। यूपी पुलिस कितना तैयार है लोकसभा चुनाव? बड़ा आयोजन, लोकतंत्र का बहुत बड़ा पर्व होता है चुनाव।
हाँ, उत्तर प्रदेश पुलिस ने पहले भी सारे चुनाव, किसी भी स्तर के चुनाव हों, सभी चीज़ें शांतिपूर्ण तरीके से, हिंसा रहित और निष्पक्ष तरीके से करवाए हैं। आने वाले चुनाव भी जो माननीय चुनाव आयोग की अपेक्षाएं हैं उसके हिसाब से हम कराएंगे। और हम लोगों ने माननीय आयोग को श्योर भी किया है और अपनी तैयारियों के बारे में भी उनको अवगत कराया है। और जब माननीय आयोग ने प्रेस के साथ चर्चा की थी तो उन्होंने संतुष्टि जाहिर की थी, लेकिन हम किसी भी तरीके से कॉम्प्लेसेंट नहीं हो रहे हैं और लगातार अपने परफॉर्मेंस को और बेहतर बनाने की कोशिश कर रहे हैं। इसमें हम लोग टेक्नोलॉजी का भी समावेश करेंगे, नए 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 जो अभिनव प्रयोग आयोग ने बताए हैं उसका समावेश करके अंतर विभागीय समन्वय से सभी चीज़ें शांतिपूर्ण तरीके से और निष्पक्ष तरीके से कराई जाएगी।
आखिरी सवाल सर, भर्ती परी-, भर्ती परीक्षा को लेकर के है। जो कुछ भी हुआ पिछले दिनों, शासन ने कड़ा संज्ञान लिया, उसको निरस्त किया गया, छः महीने बाद फिर से उसका आयोजन होना है। फिलहाल क्या स्थिति चल रही है और किस तरह से यूपी पुलिस इसको आगे लेके जाएगी?
नहीं, पिछले कुछ वर्षों में उत्तर प्रदेश पुलिस ने लगभग एक लाख सतहत्तर हज़ार लोगों की भर्ती पूरी ही पारदर्शी तरीके से की है। इस बार कुछ गड़बड़ियों की जैसी ही शिकायत मिली, शासन ने कड़ी कार्रवाई करते हुए पूरे परीक्षा को निरस्त किया है और ये निर्देश दिए हैं कि इन परीक्षाओं को पुनः छः महीने के अंदर कराई जाए, जिसकी तैयारी जोर शोर से चल रही है। और इसके साथ साथ हम इसकी पूरी तह में जाएंगे और जो भी व्यक्ति इसके पीछे है उसको बेनकाब करेंगे और उन पर कड़ी से कड़ी कार्रवाई करेंगे।
उत्तर प्रदेश पुलिस के मुखिया prashant kumar जी बताते हुए कि लोकसभा चुनाव की तैयारियों को लेकर वो पूरा तैयार हैं। उत्तर प्रदेश की पुलिस पूरी तरीके से तैयार है और जो तमाम चुनौतियां उनके सामने हैं उसको लेकर उनकी तैयारियां पूरी हो चुकी हैं। लखनऊ से कैमरामैन राजेश तिवारी के साथ रतीश त्रिवेदी, श्रेष्ठ भारत।
श्रेष्ठ भारत पर खबरों से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं और देखते रहें श्रेष्ठ भारत।